ये एक एतिहासिक पल और ये एक एतिहासिक घड़ी जिसका हम सब को इंतजार था वह घड़ी आ गई है और हम सब लोगों ने तीसरी वाद लगातार हमारे एंडिये के गड़बंदन के नेता के रुप मे अपने आदर्णिये प्रहान मंत्री और नेता का चैर सब करने वाले हैं इस एतिहासिक घड़ी पे और इस एतिहासिक सेंट्रल हॉल समविधान सदन में आज हम सब लोग इसके चश्मदीद गवाद बन रहे हैं ये हम सब का सवभाग्य है मैं आप सब लोगों की तरफ से और हमाई इलेक्ट्रोनिक मीडिया के माद्यम से करोडों लोग जो इस समय संसद्य धल की गतिविधी को देख रहे हैं मैं उन सब की और से आदर्णिय प्रधान मंत्री जी का हारदिक अभिनंदन करता हूँ और स्वागत करता हूँ मैं अपने सभी एंडिये के घटक दल के नेताओं का मंचासीन और सामने बैठे सभी नेताओं का अपने हिज़े की गहराई से उनका भी हारदिक अभिनंदन करता हूँ स्वाज़त करता हूँ हम सब लोग आदर्णिय प्रधान मंत्री जी को अपने दिल की गहराईयों से हारदिक बढ़ाई देते हैं जिनके अथक प्रयास अथक मेहनत हर पल हर घड़ी हर दिन हर वर्ष हर पल पल देश की सेवा के लिए उन्होंने समर्पित किया और यही कारण है कि आज भारत पुना इतिहास रच रहा है कि तीसरी वार लगातार बहुमत के साथ एंडिय की सरकार आ रही है मैं इस घड़ी में इस बात का भी उलेक करना चाहता हूँ कि जहां हमने लोकसभा में एंडिय ने भारत हासिल की और तीसरी वार लगातार वही हमने उडिसा में भी अपनी विचारधारा की सरकार बनाई और वहां भी हमें सफलता मिली मुझे खुशी है आप सबसे ये बताते हुए कि आंद्र प्रदेश में भी एंडिय की सरकार एक तरफ़ा बन की और अरुनाचल प्रदेश में लगातार तीसरी वार भी हमने अपनी सरकार बनाई थे और सिक्किम में भी एंडिय की सरकार बनी है उसके लिए भी मैं बहुत बहुत बढ़ाई दिलागा थे ये एंडिय का विकास यात्रा आदर्णिय प्रदान मंत्री मोदी जी के अथक प्रयास से उनकी नीतियां रिफॉर्म परफॉर्म ट्रांसफॉर्म देश को आगे ले जाने के लिए जो उन्होंने नित्र तु किया और फ्रंच से नित्र तु किया उसका ये नतीजा है कि आज हम इस एतिहासिक पल के साक्षी हो रहे हमें याद है दस साल पहले उदासीन भारत था दस साल पहले भारत के बारे में ये कहा जाता था कि यहां कुछ बदलने वाला नहीं है और आज दस साल बाद मोधी जी के नित्र तु में वही भारत आकांग्शी भारत बन गया और निक्सित भारत के संकल्प को लेकर के चल पड़ा है इसको भी हमको समझना चाहिए देश की सरहद मजबूत हुए देश की सुरक्षा मजबूत हुई अंतर राष्टिय द्रिश्टी से भारत में अपने आपको स्थापित किया आदरनी प्रधान मंतरी मोधी जी के नित्र तु में वहीं देश का इंफ्रस्ट्रक्शर आगे बढ़ा और वहीं गाउं मजबू महिलाओं का सशक्तिकरण हुआ युवाओं के आकांगशाओं को पंक लगे हमारे किसानों को मुक्खेधार में लाया गया और हमारे दलितों को सम्मान के साथ आगे बढ़ने का रास्ता रखा हुआ और यह सब सम्भव हुआ जिस मंतर को लेकर आदरनी प्रधान मंतरी जी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास और उनके परिश्रम के कारण यह हम आज देख रहे हैं और हम अपने नित्रतु का फिर से चैन करने वाले हैं मैं रामधारी सिंग दिनकर जी की कविता पंतियां पढ़ना चाहूंगा प्रणामंत्री जी के पुना स्वागत ने वसुधा का नेता कौन हुआ भूकंड विजेता कौन हुआ अतुलित यश्क्रेता कौन हुआ नवधर्न प्रनेता कौन हुआ जिसने न कभी आराम किया विग्नों में भी रहकर नाम किया ऐसे हमारे यशा स्री प्रधान मंत्री जी के नेत्वत्तों में हम आगे बढ़ें मैं अपने वरिश्ट नेता भारत सरकार में रक्षा मंत्री रहे आधरनीय स्री राजनाथ सिंग्जी से अन्रोथ करूँगा कि वो इस सदन में एक प्रस्ताव रखे आधरनीय राजनाथ सिंग्जी